तो दोस्तों आपने iPhone accessory की काफी सारी वीडियोस देखी होंगी मगर आज मैं आपको बताने वाला हूँ iPhone की 7 must have accessories जो आपको help करेगा आपकी privacy को protect करने के लिए आपकी battery health को damage से बचाने के लिए और आपकी iPhone की overall life को improve करने के लिए तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं हमें हमारी पहली accessory तो आजकल हम अपने phone से काफी सारी videos और photos को capture करते हैं जिसकी वज़े से हमारी phone की memory बहुत ही जल्दी full हो जाती है और उसकी वज़े से हमको अपने phone का backup लेना वरता है या तो laptop में या फिर iCloud में जिसका experience काफी ज़्यादा messy या फिर expensive हो सकता है और ही मैंने भी experience किया है कि multiple buy try करने के बाद भी मेरे iPhone का backup properly नहीं हुआ है जो कि काफी frustrating होता है तो यहाँ पर यह product काफी ज़्यादा useful सकते हैं आपको जो कि है एक OTG pen drive specially designed for iPhone और यहाँ पर यूज करने का process बहुत ही असान है आपको इसको अपने phone से directly connect करना है iExpand app को यहाँ पर App Store से डाउनोड करना है और उसके just एक basic registration के बाद आप अपने automatic backup को on कर सकते हैं जिससे आपकी सारी photos और वीडियो जस्ट एक simple click के अंदर सारी backup हो जाएंगे and that's it आप अपने phone को दुबारा use करना शुरू कर सकते हैं और इसके साथ आपको एक password protection का feature भी मिलता है जिसकी साथ आपकी सारी photos और वीडियो और वीडियो सेफ रहेंगी और इसके साथ दूसी तरफ आपको यह USB-A का connector मिलता है जिससे आप अपनी सारी photos और वीडियो को access कर सकते हैं किसी भी laptop या smart TV के साथ और इस pendrive की storage आपको 64 GB से 256 GB तक मिल जाएगी जो कि आपको cost करेगी 2000 रुपीज से 6000 रुपीज तक जो कि एक बहुत ही अच्छा price point है क्योंकि उतने ही GB का iPhone लेने के लिए आपको around 20-30,000 रुपीज एक्स्टा पे करने पड़ते हैं तो यहाँ पर आपको next product देखने पर बहुत एक normal सा screen guard लगेगा बट ऐसा नहीं है इसके साथ आपको एक बहुत ही अच्छा unique feature मिलता है जो आपके लिए बहुत helpful हो सकता है तो अगर आप कोई public place पे हैं या फिर अपने office में हैं और आप कोई private conversation कर रहे हैं या फिर कोई banking transition कर रहे हैं तो आप यह नहीं चाहेंगे कि कोई भी और लोग आपकी screen को देखें तो इस screen guard के बहुत से आपकी screen completely private हो जाएगी और वो सिर्फ आपको देखेंगी और एवन आपके साथ में भी कोई बैटा हो वो भी आपकी screen को नहीं देख पाएगा तो यहाँ पर दोनों ही screen guard के अंदर clearly difference देख सकते हैं जहाँ पर normal screen guard के अंदर आप कोई भी angle से screen को देख पा रहे हैं बढ़ यहाँ पर privacy screen guard के अंदर आप इसको नहीं देख पा रहे हैं तो आपको इसके साथ box के अंदर यह aligner भी मिलता है जिसकी मदद से आप घर बैटे ही अपने screen guard को अपने phone पे लगा सकते हैं बिना कोई alignment issues के तो यहाँ पर देख सकते हैं कि privacy screen guard लगाने के बाद आपका phone side angle से completely black out हो जाता है तो जब भी हम एक नया phone खरीते हैं तो उसके साथ हम एक strong case और एक screen guard जरूर खरीते हैं बट वो आपकी phone को तो जरूर प्रोटेक्ट करेगा तो क्या वो उससे आपका camera भी protect होता है नहीं और आपके camera lens के उपर एक simple साथ scratch भी आपके camera experience को completely spoil कर सकता है तो यहाँ पर आपको एक camera protector सज़ेस्ट करना चाहूंगा जो की है Spigen brand का तो बिल्कु screen guard की तरह ही आप अपने camera को भी इस guard से completely protect कर सकता है अगर आपको यह doubt है कि इसके साथ photo quality भी थोड़ी impact होगी तो ऐसा बिल्कुर नहीं है जो की आता है एक strong HD tempered glass के साथ जिसके साथ आपके camera quality भी बिल्कुर भी impact नहीं होती है और यहाँ पर आप यह दोनों फोटोस देख सकते हैं जिसके अंदर एक photo ली गई है with camera protector और यह दूसरी photo ली गई है without camera protector और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों फिक्टर बहुत ही clear है और इनके अंदर कोई भी difference नहीं है तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने next product की तो यहाँ पर हम सबको मालूम है कि Apple की नई phones के साथ अब आपको charger नहीं मिलता है box के अंदर तो लोग काफी confused रहते हैं कि क्या उनको एक third party charger लेना चाहिए या फिर उनको एक original Apple charger में invest करना चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको Apple charger की recommendation देना चाहूँगा क्योंकि हमने हमारी previous वीडियो में यह testing की है यह देखने के लिए कि कौन सा charger सबसे ज़्यादा best है और उस वीडियो की टेस्टिंग से हमको यह परदा चला कि सारे ही chargers Apple charger के मुकाबले कहीं ज़्यादा heat produce करते हैं charging करते है time और वो आपके phone की battery health को थोड़ा impact भी कर सकते हैं और उसका link आपको हमारे channel मिल जाएगा नहीं तो उसका एक quick link आप यहाँ से भी access कर सकते हैं और मैं यहाँ पर इसके साथ आपको Apple की original cable यूज़ करने का recommend करूँगा बट उसके साथ काफी लोगों को यह problem आती है क्योंकि पहले तो उनकी condition ऐसी दिखती है पर कुछ time use करने के बाद उनकी condition ऐसी हो जाती है तो इस problem को solve करने के लिए मैं आपको एक बहुत सस्ता solution बताता हूँ जिसके साथ आप अपनी cable की life को almost double कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको जो next accessory recommend करूँगा आप वो है cable protectors यह install करने में बहुत ही असान है और एक बर अपनी जगा पे लगने के बाद यह बिल्कुल भी move नहीं करते है और यह आपकी cable को extreme bend होने से भी बचा के रखते है जिससे आपकी cable की life काफी ज़्यादा बढ़ जाती है और ही cable protectors आपको 100 से 150 रुपीज के अंदर मिल जाएंगे जिससे आप एक नई wiring में invest करने खर्चे से बच सकते है तो चलिए हम यहाँ पर next product की बात करते हैं जो कि है एक simple सा phone stand बट वो काफी ज़्यादा useful हो सकते है आपके लिए तो जैसे कि हमना काम कर रहे होते हैं और बीच में कोई notifications आते रहते हैं तो आपका flow बीच में disturb हो जाता है और आपको हर बार phone उठा के चेक करना पड़ता है कि क्या वो notification important है या नहीं और notification चेक करते हैं time हम काफी बार extra time भी waste कर देते हैं तो इस phone stand के साथ आप अपने notifications या calls को just एक glance में देख सकते हैं और आप इक quickly decide कर सकते हैं कि आपको इस notification को respond करना है या फिर नहीं बिना अपने phone को उठाए जो कि definitely आपको better focus करने में help करेगा और इसके साथ आप अपने phone को भी काफी comfortably charge कर सकते हैं और कभी आप इसके अंदर कोई movies या videos भी देखना चाते हैं तो इसको आप landscape mode के अंदर भी use कर सकते हैं तो चलिया हमने next product की बात करते हैं जो कि है hands-free phone mount और ये product मुझे काफी ज़्यादा पसंद है बिकास इसको आप almost कहीं भी use कर सकते हैं जैसे कि आपका bed side हो और आप movies देखना चाते हैं या फिर आप कहीं बैटे हैं और आप अराम से video call करना चाते हैं या फिर आप kitchen के अंदर कोई नई recipe try कर रहे हैं तो वहाँ भी ये काफी ज़्यादा useful रहेगा और आप इस mount को कहीं भी use कर सकते हैं जिस जगा की thickness half inch से 3 inch तक हो और यहाँ पर जो इसका phone clamp भी है वो भी आपके phone को काफी ज़्यादा sturdy और secure रखता है और आप इसको बहुत ही असानी से portrait से landscape mode के अंदर भी change कर सकते हैं और यहाँ पर इसका arm भी काफी ज़्यादा durable और sturdy है और आपको किसी भी position में set कर सकते हैं अपने comfort के हिसाब से और इन सारे products के links आपको नीचे description में मिल जाएंगे तो guys आपको सारे हमारे products कैसे लगे please हमको comment section में ज़रूर बताएं thank you for now, I will see you in the next video